आज हम पहले की तरह ही उत्साहित हैं यदि आप हमारे साथ नए हैं चाहे वह वेबिनार पर हो या यूट्यूब पर या कुछ साल बाद यह एक बहुत ही रोमांचक अवसर है हमारे पास एक ऐसा व्यवसाय है जो अधिकतर एक पारिवारिक आंदोलन है मानवता को उठाने वाला एक मानवतावादी आंदोलन जो हर किसी के लिए समाधान लाता है तो जुड़े रहें और चलिए इस यात्रा को एक साथ चलते हैं तो आज का विशय महान अपेक्षा है तो यहां दोस्तों हमारे पास कुछ भी नहीं है हमारे पास कोई योजना नहीं है तो आपके मन में क्या है आपकी अपेक्षाएं क्या है या आप क्या सोचते हैं आपकी अपेक्षाएं क्या है जब हम इस यात्रा पर चलते हैं तो हमारे भाई कोलिंज मन्ना को हमारे लिए बर्फ तोड़ने दें महान अपेक्षा कोलिंज मन्ना धन्यवाद स्टार कमफर्ट मैं आज सभी को नमस्कार करना चाहता हूँ आज रविवार है आप जानते हैं और ये हमेशा अनपैसिव परिवार के साथ जुड़ने के लिए एक सुन्दर दिन होता है आप जानते हैं हर एक के साथ बातचीत करने के लिए आप जानते हैं जैसे कि विशय है एक महान अपेक्षा आप अपने आप से अनपैसिव से क्या अपेक्षा कर रहे हैं आप जानते हैं जिस दिन आप एमपासी में शामिल हुए आपकी क्या अपेक्षा थी आप जानते हैं हम सभी की अपनी अपनी अपेक्षाएं हैं आप जानते हैं कुछ, लोग शायद वे अंतरिक्ष चांद और सितारों पर जाना चाहते हैं और हम हमेशा कहते हैं कि एमपासी हर किसी के लिए एक जगह है आप जानते हैं आपके सपने चाहे जो भी हो Unpassive में सब कुछ है सुश्री अकबा ने हमें बताया कि हमें हमेशा अपने सपनों को बढ़ाना चाहिए आप चाहे जितना बड़ा सपना देखने की सोचें सुश्री अकबा आपको बताएंगी कि शायद आपको और बड़ा सपना देखना चाहिए क्योंकि Unpassive विशाल है तो हमारी अपेक्षा क्या है बहुत से लोग कहते हैं आप उम्मीद करने के लिए कुछ नहीं है आप जानते हैं लोग जो देख रहे हैं उसके आधार पर अलग-अलग बातें कहेंगे लेकिन जब मैं इसे देखता हूँ तो मैं Unpassive को अपने द्रिष्टिकोण से देखता हूँ मुझे पता है कि ये हमारी सोच से कहीं बड़ा है जब मैं जूमिन करता हूँ मैं कहता हूँ मेरे भगवान मुझे ये नहीं पता था तो ये बड़ा है और मेरी अपनी छोटी सी सोच में मैं अनपैसिव को एक बहुत बड़े संगठन के रूप में देख रहा हूँ श्री अश्मोपारा के बारे में सोचे जो अनपैसिव की स्थापना के दिन से सब कुछ जानते हैं बस सोचें कि उनके मन में क्या है आप जानते हैं हम एक ब्रह्मांड में हैं मैं इसे इस तरह देखता हूँ मैंने कहा हम एक ब्रह्मांड में हैं और हम जोम कर रहे हैं सभी ग्रहों को देख रहे हैं कहा ओ यह ग्रह यह यह है यह वह यह वह और जितना अधिक आप देखने की कोशिश करते हैं यह उतना ही बड़ा हो जाता है आप जानते हैं और यह और भी रोमान्चक हो जाता है वह हमेशा आएंगे और हमसे बात करेंगे यदि श्री एश मोपारा वहाँ है तो इसका मतलब निश्क्रिय है कि क्या कोई अन्य CEO गायब हो जाएगा हम कितने व्यवसायों में शामिल हुए हैं और हम आपके CEO के साथ बैठे CEO संस्थापक से भी मिलते हैं हमें कभी कभी पता भी नहीं चलता है आप केवल उस व्यक्ति को जानते हैं जो आपको आपके पास लाया और जब व्यवसाय गायब हो गया तो कोई शरीर नहीं रहा यह निर्भर करता है ओ, आप जानते हैं कि किसी ने मुझे आपका परिचय कराया और यह कैसे हुआ, काम खत्म हो गया है हम आपको कभी भी किसी उत्पात के बारे में कुछ नहीं पता है कभी कभी हम इसमें शामिल होते हैं क्योंकि हम कमीशन बनाना चाहते हैं लेकिन जब आप निश्क्रिय रूप से देखते हैं तो यह कमीशन से उपर होता है कभी कभी कोई कहता है कि आप ऐसा क्यों कह रहे हैं आप यह क्यों कह रहे हैं कि यह कमीशन के बारे में है क्योंकि हम इसी के लिए आए हैं सबसे पहले हम कमीशन बनाने के लिए आये थे यह सच है संस्थापक अपने आप से पूछें कि हम 30 प्रतिशत ऐसे लोग हैं जो विशेश रूप से निश्क्रिय ररर रर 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 रलताओं पर काम नहीं कर सकते हैं CEO और संस्थापक की भूमिकाओं और जिम्मेदारियों पर विस्तार से चर्चा करें यह समझाते हुए कि वे कैसे व्यवसाय के विभिन पहलूँ को प्रबंधित करते हैं और कैसे वे कंपनी की सफलता में योगदान करते हैं व्यापार प्रक्रियाओं और इंट्रेक्शन के बारे में अधिक जानकारी शामिल करें यह बताते हुए कि कैसे विभिन विभाग एक साथ काम करते हैं और कैसे निर्णय लिये जाते हैं कमीशन की अवधारणा और इसके महत्व पर विस्तार से चर्चा करें यह बताते हुए कि यह कैसे कर्मचारियों को प्रेरित करता है और कम्पनी के लक्षियों को प्राप्त करने में मदद करता है बिंदूओं को सपष्ट करने के लिए उदाहरण या परिद्रिश्य प्रदान करें यह दिखाते हुए कि कैसे विभिन स्थितियों में निर्णय लिए जाते हैं और कैसे वे कम्पनी की दिशा को प्रभावित करते हैं वर्ण नात्मक भाषा का उप्योग करें ताकि कथा में गहराई और सम्रिध्य आए जिससे पाठक को विशय की बेहतर समझ हो सकें क्योंकि वे लागत कम कर रहे हैं इसलिए अन उपशीर्शक केवल संस्थापक और सहयोगियों के लिए जन कमीशन के कारण नहीं है नहीं नहीं कृपया ध्यान से नहीं सुनिए ध्यान से नहीं ध्यान से नहीं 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 वीडियो कॉंफरेंस व्यवसायों के लिए है यह सच है जो लोग conference church आदी करते हैं वे इन सभी का उपयोग करेंगे तो अगर आप पीछे जाते हैं दो कदम पीछे लेते हैं और आप उन सभी उत्पादों को देखते हैं जो अनपार सिर्ट बना रहा है तो यह अधिकतर व्यवसाय व्यवसाय से व्यवसाय है इसे B2B कहें और कलपना कीजिए कि कितने व्यवसाय हैं सैकड़ों से लेकर हजारों तक आ रहे हैं जब वे यह कर रहे हैं तो क्या होगा यह एक महत्वपूर्ण प्रश्ण है जिसका उत्तर जानना आवश्यक है जब कोई व्यक्ती किसी कार्य को करता है तो उसके परिणाम कई प्रकार क हो सकते हैं यह इस बात पर निर्भर करता है कि वह कार्य किस प्रकार का है और उसे किस उद्देश्य से किया जा रहा है उदाहरं के लिए यदि कोई व्यक्ती एक नया व्यवसाय शुरू कर रहा है तो उसके सामने कई चुनौतियां आ सकती है जैसे कि बाजारी की साधनों का सही उपयोग करना होगा और समय प्रबंधन का धियान रखना होगा अन्ततह जब वह यह सब कर रहा होगा तो उसके प्रयासों का परिणाम उसके द्वारा की गई तैयारी और समर्पन पर निर्भर करेगा उन लोगों के लिए स्कूल बनाना जो अकादमी से प्रक्तिशाली उपकरण है, जो बोल भी नहीं सकते, और आप इसे अपने पास सुरक्षित रूप से रखते हैं, आप जानते हैं, यदि आप दूसरों को आशीरवाद नहीं दे सकते, तो मैं हमेशा और हर समय कहता हूँ, कि आप करके आदमी को आशीरवाद देंगे, करके आ बड़ा सवाल है, मुझे और कर दें, यह एक महत्वपून निर्णय है, वे यह तए करेंगे कि आप कितना भुगतान करेंगे, यह एक महत्वपून निर्णय है, इसलिए हम यहां आशिर्वाद देने के लिए हैं, यह हमारा मुख्य उद्देश्य है, यही कारण है कि Mr. Ashford न चाहे आप शून्य शिक्षा के साथ आए हूँ, यह एक अध्वितिय अवसर है। PhD प्राप करने का महत्व यह है कि यह हमें ग्यान और समझ की गहराई में ले जाता है, जो हमारे जीवन को सम्रिध बनाता है।